नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश के मई महीने के current affairs के प्रश्नों को यहाँ पे कंप्लीट करने वाले हैं। दोस्तों, अभी तक हमने पिछले सात महीने के current affairs के प्रश्न जो भी बन सकते थे UP के, उनको कंप्लीट करवा दिया है। अक्टूबर महीने से आप याद कर लीजिएगा, अक्टूबर 2021 से लेके अक्टूबर 2021 से लेके अप्रैल 2022 तक के जितने भी इंपॉर्टेंट उत्तर प्रदेश के current affairs के प्रश्न बन सकते थे उनको मैंने कंप्लीट करवा दिया है। तो अगर आपने पिछले सात महीने के UP के current affairs के प्रश्नों को नहीं देखा है तो उनको जाकर एक बार आप जरूर देख लीजिएगा। यह हमारा मई महीने के current affairs का वीडियो है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि आज का हमारा जो मई 2022 के current affairs का वीडियो है उत्तर प्रदेश का, इसमें हमने कौन-कौन से बेहतरीन current affairs के प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है, आइए उनको देख लेते हैं। तो पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, आपको बताना है कि उत्तर प्रदेश का जो पहला आदिवासी संग्रहालय है, थारू जनजाति संग्रहालय, कहाँ पर बनाया गया है। महत्वपूर्ण प्रश्न। तो थारू जनजाति संग्रहालय कहाँ पर बनाया गया है? तो बलरामपुर में। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, बलरामपुर में जो है थारू जनजाति संग्रहालय बनाया गया है। अब बलरामपुर में कहाँ पर बनाया गया है ये भी जान लेते हैं। तो बलरामपुर जो जिला है, बलरामपुर जिले में एक थारू आबादी वाला एरिया है, एक गांव है जिसका नाम है इमिलिया कोडर गांव। ये गांव आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इमिलिया कोडर गांव, इमिलिया कोडर गांव। तो इसी गांव में जो है बनाया गया है थारू जनजाति संग्रहालय, जो कि उत्तर प्रदेश का पहला आदिवासी संग्रहालय है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, बलरामपुर जिले के इमिलिया कोडर गांव में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अब यहाँ पे बात हो रही है थारू जनजाति की, तो आइए इसके बारे में भी कुछ फैक्ट जान लेते हैं। तो सबसे पहले थारू जनजाति रहती कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश के जो तराई वाला एरिया होता है, यानी कि तराई वाला जो क्षेत्र होता है, वहाँ उस एरिया में जो है आपकी <clears throat> यह जनजाति निवास करती है। मेनली गोरखपुर का जो तराई वाला भाग होता है, तराई वाला जो एरिया होता है, वहाँ पर यह थारू जनजाति निवास करती है। ये पहला फैक्ट हो गया। दूसरा फैक्ट क्या है, आपके जो थारू जनजाति के लोग, लोग होते हैं ये हिंदू धर्म को मानते हैं। आप याद कर लीजिएगा, हिंदू धर्म को मानते हैं ये थारू जनजाति के लोग, तथा हिंदुओं के ये सभी त्योहारों को मनाते हैं। तो दूसरा फैक्ट हो गया। तीसरा फैक्ट क्या है कि पहले जो आपके थारू जनजाति के लोग थे ये दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाते थे, लेकिन अब ये नहीं मनाते हैं। तो पहले जो थारू जनजाति के लोग थे ये दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाते थे। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। चौथा फैक्ट क्या है, इनके द्वारा एक पर्व मनाया जाता है, इसका नाम है बजहर। आप याद कर लीजिएगा, बजहर नामक जो पर्व है यह थारू जनजाति के लोगों के द्वारा ही मनाया जाता है। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं थारू जनजाति से रिलेटेड। अगला प्रश्न आपके सामने है, भारत का पहला अमृत सरोवर का जो उद्घाटन है उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर किया गया है? आपको बताना है कि भारत का पहला जो अमृत सरोवर है इसका उद्घाटन उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर किया गया है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा यह हो जाएगा रामपुर में। रामपुर में एक जगह है पटवई, कहाँ पर? तो रामपुर के पटवई में। कहाँ? तो रामपुर के पटवई में जो है भारत का पहला अमृत सरोवर बनाया गया है। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे <clears throat> बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बारे में आपको याद रखना है, रामपुर के पटवई नामक स्थान पर यह सरोवर बनाया गया है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री जो हैं हमारे, इनके द्वारा हाईटेक नर्सरी को कितने जिलों में लागू करने का प्रस्ताव पारित किया गया? यानी कि उत्तर प्रदेश के कितने जिलों में हाईटेक नर्सरी और जो है बनाई जाएगी। इंपॉर्टेंट है, तो आप याद कर लीजिएगा उत्तर प्रदेश के प्रत्येक जिलों में। आप याद कर लीजिएगा हमारे जो उप मुख्यमंत्री हैं केशव प्रसाद मौर्य, इनके द्वारा उत्तर प्रदेश के हर जिलों में हाईटेक नर्सरी विकसित करने की बात कही गई है। तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, उत्तर प्रदेश के प्रत्येक जिले में। तो आप याद कर लीजिएगा। तथा उत्तर प्रदेश के प्रत्येक जिलों में दो दो, आप याद कर लीजिएगा प्रत्येक जिले जो होंगे इनमें दो दो हाईटेक नर्सरी नर्सरी जो है विकसित की जाएगी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या सही हो जाएगा? ऑप्शन आपका यहाँ पे जो डी है बिल्कुल सही हो जाएगा, इंपॉर्टेंट है। तथा प्रत्येक जिले जो हमारे उत्तर प्रदेश में कितने जिले हैं, तो उत्तर प्रदेश के टोटल पचहत्तर जो जिले हैं, इन पचहत्तर जिलों में से प्रत्येक जिलों में दो दो हाईटेक नर्सरी विकसित की जाएगी। आप इसे याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, उत्तर प्रदेश का वह जिला जहां हाल ही में स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। तो स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर की स्थापना कहां पर की जाएगी? तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? तो उत्तर प्रदेश के वाराणसी में। कहाँ? तो उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर में जो है आपका स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर स्थापित किया जाएगा। तो ऑप्शन जो आपका बी है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर में। तो ऑप्शन बी आप याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में चुनावी रंजिश खत्म करने के लिए सद्भावना ग्राम योजना की शुरुआत की गई है? महत्वपूर्ण प्रश्न, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसका फटाक से आपको जवाब देना है कि चुनावी रंजिश को खत्म करने के लिए जो सद्भावना ग्राम योजना है इसकी शुरुआत उत्तर प्रदेश के किस जिले से की गई है? महत्वपूर्ण प्रश्न।
तो सद्भावना ग्राम योजना की शुरुआत की गई झांसी से, यानी कि ऑप्शन आपका जो ए है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, आप याद कर लीजिएगा, झांसी से जो है सद्भावना ग्राम योजना की शुरुआत की गई। अगला प्रश्न आपके सामने है, उत्तर प्रदेश सरकार ने कितने शहर में इंडस्ट्रियल पार्क बनाने की मंजूरी दी है? आपको बताना है कि हाल ही में उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा कितने शहरों में इंडस्ट्रियल पार्क बनाने की मंजूरी दी गई है। तो राइट आंसर आपका क्या होने वाला है? उत्तर प्रदेश के पंद्रह शहरों में। आप याद कर लीजिएगा, उत्तर प्रदेश के जो है पंद्रह शहरों में इंडस्ट्रियल पार्क बनाया जाएगा। तो ऑप्शन जो आपका बी है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन बी, यानी कि पंद्रह शहरों में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा चुनावी रंजिश को खत्म करने के लिए जो सद्भावना ग्राम योजना है इसकी शुरुआत झांसी से की गई, तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, वर्तमान समय में उत्तर प्रदेश के महाधिवक्ता कौन है? आपको बताना है कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश के महाधिवक्ता कौन बनाए गए हैं। एकदम लेटेस्ट की अपॉइंटमेंट है। तो आप याद कर लीजिएगा अजय मिश्रा को, अजय कुमार मिश्रा जो हैं इनको बनाया गया है उत्तर प्रदेश का नया महाधिवक्ता, यानी कि ऑप्शन आपका जो ए है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बारे में आपको याद रखना है और अजय कुमार मिश्रा को, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। तथा अनुच्छेद जो हमारा एक सौ पैंसठ है, हमारे संविधान का जो आर्टिकल एक सौ पैंसठ है, यह महाधिवक्ता के नियुक्ति का प्रावधान करता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा, अजय कुमार मिश्रा एकदम नए बनाए गए हैं उत्तर प्रदेश के अधिवक्ता, क्या महाधिवक्ता, तो आप इसे याद कर लीजिएगा, महाधिवक्ता इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके सामने है, उत्तर प्रदेश हाल ही में उत्तर प्रदेश के कितने डिग्री कॉलेजों में ई लर्निंग पार्क शुरू करने का निर्णय लिया गया, यानी कि उत्तर प्रदेश के और कितने ऐसे डिग्री कॉलेज हैं जहां पर ई लर्निंग पार्क की शुरुआत की जाएगी, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो कितने डिग्री कॉलेजों में? तो टोटल आपके 120, आप याद कर लीजिएगा, टोटल आपके 120 जो डिग्री कॉलेज हैं इनमें जो है आपके ई लर्निंग पार्क की शुरुआत की जाएगी, ऐसी हाल ही में घोषणा की गई थी उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, 120 डिग्री कॉलेजों में जो है आपके ई लर्निंग पार्क शुरू किए जाएंगे, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां हाल ही में पुतुल उत्सव आयोजित किया गया, आपको बताना है। तो पुतुल उत्सव जो है उत्तर प्रदेश के वाराणसी में हाल ही में आयोजित किया गया था, तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में जो है पुतुल उत्सव का आयोजन किया गया था, तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने गृह विभाग, हाल ही में किस राज्य सरकार के गृह विभाग ने राज्य के सभी थानों में साइबर हेल्प डेस्क स्थापित करने का फैसला किया है?
तो आप याद कर लीजिएगा, उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश के जितने भी थाने हैं उन सभी थानों में जो है साइबर हेल्प डेस्क स्थापित किया जाएगा। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, उत्तर प्रदेश में। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, हाल ही में यह जो डिसीजन है उत्तर प्रदेश के गृह विभाग के द्वारा लिया गया, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने किस वर्ग के विद्यार्थियों के लिए डिजिटल प्रशिक्षण अकादमी स्थापित करने का डिसीजन लिया है? तो आप याद कर लीजिएगा, अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी के लिए, जो आपके ओबीसी श्रेणी के विद्यार्थी होंगे उनके लिए डिजिटल प्रशिक्षण अकादमी स्थापित करने का डिसीजन लिया गया उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, ओबीसी यानी कि अदर बैकवर्ड क्लास के द्वारा के लिए। आप इसे याद कर लीजिएगा। और यहाँ पे पिक्चर में आप देख रहे हैं, ये हैं आपके कुमार कार्तिकेय। तो आपको बताना है कि ये उत्तर प्रदेश के खिलाड़ी हैं कुमार कार्तिकेय। तो आपको बताना है कि ये किस आईपीएल टीम से जुड़े हुए थे, किस आईपीएल टीम से खेल रहे थे, आपको बताना है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये मुंबई इंडियंस के प्लेयर थे आपके कुमार कार्तिकेय और ये उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना, इंपॉर्टेंट यह प्रश्न आपका हो सकता है। तो कुमार कार्तिकेय का संबंध था मुंबई इंडियंस से और ये उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। चलिए कमेंट बॉक्स में आप हमें बताइए कि इस वर्ष का जो आईपीएल है किस टीम के द्वारा जीता गया है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम अपनाने वाला देश का पहला शहर कौन बना है? महत्वपूर्ण प्रश्न, हंड्रेड परसेंट चांस है कि आपसे एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जाए। तो आप याद कर लीजिएगा, वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम अपनाने वाला देश का पहला शहर बन गया है आपका आगरा, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, आगरा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस शहर में सिल्क एक्सचेंज सेंटर स्थापित करने का निर्णय लिया गया है? तो सिल्क एक्सचेंज सेंटर आपका स्थापित किया जाएगा उत्तर प्रदेश के वाराणसी में, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में जो है सिल्क एक्सचेंज सेंटर स्थापित किया जाएगा, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां हाल ही में राज्य सरकार ने पहला वातानुकूलित मल्टी स्पोर्ट्स स्टेडियम निर्मित करने का फैसला किया है। तो पहला जो वातानुकूलित मल्टी स्पोर्ट्स स्टेडियम है यह बनाया जाएगा कानपुर में, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है, कानपुर में। तो आप इसे याद कर लीजिएगा। हाल ही में प्राची पांडे के द्वारा राष्ट्रीय महिला पैरा टेबल टेनिस में, आप याद कर लीजिएगा नाम प्राची पांडे है और इन्होंने राष्ट्रीय महिला पैरा टेबल टेनिस प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता है। तो ये पहला फैक्ट आपको याद रखना है। तो प्रश्न में आपको पूछा क्या जा रहा है, आपको बताना है कि ये जो प्राची पांडे हैं इनका संबंध उत्तर प्रदेश के किस शहर से है।
तो प्राची पांडे आपके रहने वाले हैं उत्तर प्रदेश के कानपुर से, तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है। तथा प्राची पांडे के द्वारा हाल ही में राष्ट्रीय महिला पैरा टेबल टेनिस प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता गया था, तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है, <coughs> कानपुर। अगला प्रश्न आपके सामने है, उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां पहला हिस्ट्री म्यूजियम बनाया जा रहा है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो पहला जो हिस्ट्री म्यूजियम है उत्तर प्रदेश के लखनऊ में बनाया जा रहा है, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, लखनऊ में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। आपको उस नदी का नाम बताना है जिसके किनारे स्थित तटीय जिलों में हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने जैविक कृषि को बढ़ावा देने के लिए एक योजना को मंजूरी दी है। तो आप याद कर लीजिएगा, गंगा नदी के जितने भी तटीय जिले हैं, जितने भी तटीय डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उनके एरिया में जो है आपके जैविक कृषि की जाएगी, जैविक कृषि को बढ़ावा दिया जाएगा। यह जो घोषणा है हाल ही में 2022 का जो बजट हाल ही में पेश किया गया था 2022-23 का, इस बजट में यह घोषणा की गई थी। तो गंगा नदी के किनारे वाले, गंगा नदी के तटीय जो जिले हैं उन जिलों में जो है जैविक कृषि को बढ़ावा दिया जाएगा। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है, गंगा नदी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके सामने है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में मैडम तुसाद संग्रहालय खोलने का निर्णय लिया गया है? तो मैडम, मैडम जो है तुसाद संग्रहालय कहाँ पर खोला जाएगा? तो आप याद कर लीजिएगा नोएडा में। कहाँ पर? तो नोएडा में जो है मैडम तुसाद संग्रहालय खोला जाएगा। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे बी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, नोएडा में। उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां पहला रोबोटिक रेस्टोरेंट खोला गया। तो अगेन राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश के नोएडा में जो है पहला रोबोटिक रेस्टोरेंट खोला गया था। तो ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, नोएडा में। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां हाल ही में एक क्रॉसिंग का नामकरण जो है लता मंगेशकर जी के नाम पर किया गया है। तो आप याद कर लीजिएगा, अयोध्या में एक क्रॉसिंग है, एक रेलवे क्रॉसिंग है जिसका जो नामकरण है वह लता मंगेशकर जी के नाम पर किया गया है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, अयोध्या में। ऑप्शन बी आपका हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार जीएसटी पंजीकरण के संदर्भ में देश का शीर्ष राज्य कौन बना है? तो आप याद कर लीजिएगा, जीएसटी के पंजीकरण के संदर्भ में देश का सबसे शीर्ष राज्य आपका है उत्तर प्रदेश, यानी कि उत्तर प्रदेश में जो जीएसटी के पंजीकर्ता हैं वो सबसे ज़्यादा हैं, जीएसटी का जो पंजीकरण है सबसे ज़्यादा हुआ है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, हाल ही में उत्तर प्रदेश नेशनल ई विधान एप्लीकेशन, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम नेवा बोलते हैं, इस प्रकार से आप लिखाएगा नेवा, जिसका पूरा नाम होता है नेशनल ई विधान एप्लीकेशन। तो इस नेशनल ई विधान एप्लीकेशन सेवा केंद्र का जो लोकार्पण है, जो उद्घाटन है, किसके द्वारा किया गया, आपसे पूछा जा रहा है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो आप याद कर लीजिएगा। इसका जो उद्घाटन है हमारे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा किया गया, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। उत्तर प्रदेश नेशनल ई विधान एप्लीकेशन यानी कि नेवा सेवा केंद्र का जो उद्घाटन हाल ही में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा किया गया। तो ऑप्शन जो आपका यहाँ पे ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके अलावा एक फैक्ट आप याद कर लीजिएगा, नेवा को अपनाने वाला <coughs> नेवा को अपनाने वाला और पहला राज्य कौन सा है, मतलब पहली विधानसभा कौन सी है, तो नागालैंड की जो विधानसभा है वह पहली विधानसभा बनी थी जिसके द्वारा नेवा को लागू किया गया था। फैक्ट आप याद कर लीजिएगा, नेवा को लागू करने वाली पहली विधानसभा कौन सी थी, तो नागालैंड की विधानसभा। ये फैक्ट आपको याद रखना है, नागालैंड की विधानसभा पहली विधानसभा थी जिसके द्वारा नेवा को लॉन्च किया गया था, नेवा को लागू किया गया था। नेवा का पूरा नाम होता है नेशनल ई विधान एप्लीकेशन। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। हाल ही में गाजियाबाद से कानपुर तक बनने वाले ग्रीन फील्ड इकोनॉमिक कॉरिडोर को मंजूरी मिल गई है। तो आपको बताना है कि यह जो ग्रीन फील्ड इकोनॉमिक कॉरिडोर है इसकी कुल लंबाई कितनी है। हंड्रेड परसेंट आपसे एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इस ग्रीन फील्ड इकोनॉमिक कॉरिडोर की कुल लंबाई है 380 किलोमीटर। आप याद कर लीजिएगा, कुल इसकी लंबाई 380 किलोमीटर है और यह 2025 तक बनकर तैयार हो जाएगा, ऐसी संभावना है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। तथा यह जो ग्रीन इकोनॉमिक कॉरिडोर है यह गाजियाबाद से लखनऊ तक बनाया जाएगा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। तथा हाल ही में केंद्रीय सड़क और परिवहन मंत्रालय के द्वारा इसको मंजूरी दे दी गई है। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है ग्रीन फील्ड इकोनॉमिक कॉरिडोर से रिलेटेड। या गाजियाबाद से लखनऊ, गाजियाबाद से कानपुर तक बनाया जाएगा, पहला फैक्ट आपको याद रखना है। इसकी कुल लंबाई है 380 किलोमीटर, दूसरा फैक्ट आपको याद रखना है। तथा यह 2025 तक बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां हाल ही में सरकार ने स्मार्ट सिटी मिशन के तहत 100 स्वास्थ्य एटीएम यानी कि हेल्थ एटीएम लगाने की घोषणा की है। तो उत्तर प्रदेश में कहां पर 100 हेल्थ एटीएम लगाए जाएंगे, फटाक से इसका जवाब दीजिए आप।
तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? जो सौ स्वास्थ्य एटीएम है, जो हेल्थ एटीएम है, लगाए जाएंगे आपके लखनऊ में, यानी कि ऑप्शन आपका जो यहाँ पे डी है बिल्कुल सही हो जाएगा, लखनऊ में। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, बहुत ही ज़्यादा यह महत्वपूर्ण प्रश्न आपका है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, और भातखंडे संस्कृत महाविद्यालय कहाँ पर अवस्थित है आपको बताना है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यह न्यूज में था, इसी कारण से इस प्रश्न को सम्मिलित किया गया है। तो भातखंडे संगीत महाविद्यालय आपको मिलेगा लखनऊ में, तथा यह चर्चा में क्यों है? क्योंकि हाल ही में इसको जो है सांस्कृतिक विश्वविद्यालय का दर्जा दे दिया गया, यानी कि यह जो आपका महाविद्यालय है भातखंडे संगीत महाविद्यालय, इसको हाल ही में सांस्कृतिक विश्वविद्यालय का दर्जा देने की घोषणा की गई है, जिस कारण से यह न्यूज में है। तो इसके बारे में आपको याद रखना, ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। तो दोस्तों इस तरह से मई महीने के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs के प्रश्न बन सकते थे उनको हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। तो I hope यह वीडियो आपको पसंद आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.